तो सबसे पहली बात, school is not just a school man, school एक लाइफ है। और अगर ये लाइफ आपने नहीं जी तो जिंदगी में आपको हमेशा अफसोस रहेगा कि कुछ ऐसा है जो आपने मिस कर दिया। हेलो बच्चों, तो कैसे हैं आप लोग? स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से डाउटनट की इस अमेजिंग गाइडेंस सेशन में। तो भाई सबसे पहले तो एक बार आप लोग बहुत ज्यादा नाराज हो गए, मुझे लग रहा है ऐसा कि सर आप इतने दिनों बाद हम लोगों से मिलने आए हो, इतने दिनों बाद आप कुछ गाइड करने आए हो। तो बच्चों ऐसा कुछ भी नहीं है, एग्जाम्स चल रहे थे, हम सबको मालूम है बोर्ड्स वालों के एग्जाम हुए हैं अभी, तो उनके लिए प्रिपरेशन, उनको बोर्ड्स एग्जाम के लिए एकदम जबरदस्त तरीके से तैयार करने में पूरा पूरा टाइम जा रहा था, इस वजह से आप लोगों से मिल नहीं पा रहे थे। मैंने कहा चलो कोई बात नहीं, अपने स्कूल्स के एग्जाम आप लोग अच्छे से दोगे, अब आप लोग आए हो तो भाई सबसे पहली बात तो welcome you all to the batch of 2023। जी हाँ बच्चों, आप सभी लोग अब 2023 में आ चुके हो बोर्ड्स एग्जाम के लिए। अब यानी कि मतलब 2023 का नया बैच हो आप लोग, तो एक्साइटमेंट का लेवल बहुत ज्यादा हाई होगा और अंदर से अब आ रहा होगा यार बोर्ड्स एग्जाम, बोर्ड्स एग्जाम इतने टाइम से सुनते हुए आ रहे हैं, अब जाकर के अब जो हम टेंथ में आए हैं तो अब बोर्ड्स एग्जाम के लिए प्रिपरेशन करने वाले हैं, ठीक है। तो कुछ बच्चे जो काफी लंबे समय से हमसे जुड़े हुए हैं वो तो ऑलरेडी जानते हैं, उनको मैं काफी कुछ बता चुका हूं, लेकिन जो बच्चे मुझसे पहली बार आज जुड़ रहे हैं उनको मैं बता दूं कि भाई मेरा नाम है अक्षय अग्रवाल, मैं हूं आपका मैथ्स एजुकेटर और यहां पर हम बहुत ही बेहतरीन और शानदार तरीके से मैथ्स पढ़ते हैं। तो अगर आप पहली बार क्लास में आए हैं तो हमारे इस CBSE 9 10 doubtnut वाले चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें, क्योंकि इस चैनल पर आपको मिलेंगे पूरा, अगर मैं बात करूं तो एग्जाम से रिलेटेड परफेक्ट कंटेंट, जिसके थ्रू आप बोर्ड्स एग्जाम में टॉप रैंक अचीव कर सकते हैं। साथ ही साथ time to time guidance session और एग्जाम रिलेटेड जो भी अपडेट आएंगी वो सब कुछ बेटा तुम्हें इस चैनल पर मिलने वाली है। तो फटाफट से जाइए और सब्सक्राइब बटन पर क्लिक कर दीजिए और बेल आइकन पर भी क्लिक कर देना, ताकि किसी भी कोई भी नया अपडेट आता है, कोई भी नई क्लास आती है, उसका नोटिफिकेशन आपको टाइमली मिल सके। चलिए जी, तो भाई अब बात करते हैं कि ये जो आज का स्पेशल सेशन होने वाला है, जी हाँ, ये एक अब तक का मेरा one of the best session होने वाला है। मैं इसलिए बोल रहा हूं अब तक का बेस्ट, क्योंकि ये सेशन में आज मैं जिस टॉपिक पर बात करने वाला हूं वो सबसे बड़ी प्रॉब्लम है अभी करंट सिनेरियो में स्टूडेंट्स की। और अगर मैं अपने एक्सपीरियंस के बेसिस पर बात करूं, मैं यहां पर आपको किसी अपने फायदे के बारे में कुछ भी बात नहीं करने वाला।
आज यहां पर सिर्फ और सिर्फ बात होगी तो मेरे पिछले, अगर मैं बात करूं एक्सपीरियंस के बेसिस पर, ऑब्वियस सी बात है कि मैं आपसे उम्र में काफी बड़ा हूं, तो आप जिस दौर से गुजर रहे हैं मैं ऑलरेडी उस दौर से हम गुजर चुके हैं। जी हां, तो जो एक्सपीरियंस आप इन फ्यूचर लेने वाले हो वो एक्सपीरियंस हम कर चुके हैं, तो उसी एक्सपीरियंस के बेसिस पर आज मैं यहां पर तुमसे बात करने वाला हूं। और सबसे बड़े मुद्दे कि भाई अब जब जो कोविड का क्राइसिस था जो हमारे टाइम पर पिछले 2020 से लगातार चला आ रहा था, जिसकी वजह से काफी कुछ अफेक्ट हुआ, पढ़ाई भी अफेक्ट हुई, Online classes ने उसके प्लेस पर आए, बहुत बढ़िया तरीके से आप लोगों ने परफॉर्म किया। देन अब लाइफ धीरे-धीरे वापस से ट्रैक पर आ रही है, यानी कि अब जैसे हम पहले रहते थे काफी कुछ वैसे होने लग गया है। स्कूल्स भी आपके ओपन हो चुके हैं। स्कूल्स अगर देखा जाए तो वो उनकी अलग टाइमिंग होती है, पूरे फाइव टू सिक्स आवर्स के स्कूल्स होते हैं। उसके बाद अगर बात की जाए तो अब आपकी कोचिंग क्लासेस हैं या फिर अगर आप लोग Online classes लेते हैं वो चीजें। तो जो हमेशा से प्रॉब्लम रही है, जब मैं पढ़ाई करता था तो मेरे लिए प्रॉब्लम थी कि उस टाइम पे Online classes नहीं थी, तो उस टाइम पे हमारे स्कूल्स होते थे और कोचिंग क्लासेस होती थी, तो वो मैनेज करना भी सबसे बड़ा टास्क था, क्योंकि स्कूल जाना है फिर कोचिंग जाना है, दिन भर भागा दौड़ी में गुजरता था। और आज भी यही देखा जाए तो आज तो एक और नई चीज ऐड हो रखी है, जैसे कि स्कूल, कोचिंग्स प्लस में Online classes. अब ये सबसे बड़ी प्रॉब्लम, इन सब चीजों को मैनेज कैसे करें, एक नन्ही सी जान इन चीजों को कैसे मैनेज करेगा, ये सबसे बड़ा चैलेंज है जो स्टूडेंट फेस कर रहा है। इस, इस प्रॉब्लम को एक्चुअल में देखा जाए तो और कोई समझने वाले ही नहीं है, ये आप समझ सकते हैं और एक तरीके से एज अ टीचर मैं समझ सकता हूं, क्योंकि मैं इस चीज को पर्सनली फील कर पा रहा हूं और मैं इस प्रॉब्लम को फेस देख पा रहा हूं कि क्या प्रॉब्लम्स आ रही हैं। ठीक है, तो इसीलिए आज इन मुद्दों पर हम बात करने वाले हैं। तो सेशन को लास्ट तक देखना, क्योंकि हर छोटी-छोटी बातों पर मैं बात करूंगा जिससे तुम्हें प्रॉपर एक स्ट्रेटजी मिल जाएगी पूरे साल पढ़ाई करने की, कि किस तरीके से मुझे पढ़ना है, अपने टाइम को मैनेज करना है, और उसके बेसिस पर जहां एक बार टाइम मैनेजमेंट तुमको करना आ गया, उसके बाद तुम्हें बिल्कुल भी टेंशन लेने की जरूरत नहीं पड़ेगी। ठीक है, तो चलिए बच्चों, आज का जो स्पेशल टॉपिक है वो है हमारा आपका कि स्कूल की क्लासेस, यानी कि स्कूल की जो आपकी क्लासेस होती हैं, और दूसरा जो आपकी Online classes हैं या फिर मैं बोलूं आपके कोचिंग्स हैं। देखो, मैं बिल्कुल भी इग्नोर नहीं करने वाला, बहुत सारे बच्चे हैं जो कोचिंग्स जा रहे हैं, मैथ्स की, साइंस की, अलग-अलग कोचिंग्स, वो भी चाहे उसको Online classes के फॉर्म पर बोले या फिर ऑफलाइन बोले या उसके अलावा आपके स्कूल्स बोले, ये दो चीजें, दो टाइप की क्लासेस हैं।
जिनको हमें मैनेज करना है, है ना, ठीक है। यहां पर दो में ऑप्शन है, एक ऑनलाइन ले लेते हो या इस पे, लेकिन ये एक ऐसा है जो परमानेंट हमारे अब वापस से रोल में आ चुका है, ठीक है। और पिछले दो सालों 2020 से ये था कि इसका रोल थोड़ा सा कम हो गया था। कम क्या हो गया था, एक तरीके से ना के बराबर हो गया था, क्योंकि स्कूल्स के थ्रू भी Online class ही चल रही थी, तो केवल ऑनलाइन वर्सेस ऑनलाइन था। अब यहां पर online versus offline versus online हो गया है, ठीक है। अब इसको कैसे मैनेज करें, किसमें फायदा है, कहां से हम ज्यादा अच्छा सीख सकते हैं और कहां पर फायदे नहीं है, जहां हम अपना टाइम वेस्ट कर रहे हैं वो क्या है, उस पर हम बात करने वाले हैं, ठीक है बच्चों। तो सबसे जरूरी चीज जो मैं आपको बताने वाला हूं कि आपने हमेशा, चाहे आप मूवीज देखेंगे, आपने देखा होगा ना स्टूडेंट ऑफ द ईयर, ठीक है, एक मूवी आई थी आलिया भट्ट की, सबने देखी होगी, आ, पक्का आलिया भट्ट कहां छोड़ोगे तुम लोग, ठीक है। तो भाई आपने हमेशा देखा कि जो भी बात की जाती है स्कूल लाइफ के बारे में की जाती है, कॉलेज लाइफ के बारे में बात की जाती है। जब आप अ, अच्छी पोजीशन पर, अ, क्रॉस करके जॉब वगैरह कर रहे होते हो तब आपको याद आता है, यार why miss my school days, यार स्कूल के दिन कितने बढ़िया होते, हम ये करते थे वो करते थे। ऐसा ही कुछ थोड़ा सा डिफरेंट होता है, बट कॉलेज लाइफ होती है। तो सबसे पहली बात, school is not just a school man, school एक लाइफ है। और अगर ये लाइफ आपने नहीं जी तो जिंदगी में आपको हमेशा अफसोस रहेगा कि कुछ ऐसा है जो आपने मिस कर दिया। तो ये एक लाइफ है बच्चा, तो इस लाइफ को किसी भी कीमत पर कॉम्प्रोमाइज नहीं करना है, किसी भी कीमत पर। तो ये है आपकी school life, not only class. मैं स्कूल की क्लास नहीं बोलूंगा, ये स्कूल की लाइफ है बच्चा। और ये है आपका डिफरेंट, जिसको हम बोल सकते हैं आपका Online classes और आपकी उसके अलावा आपकी कोचिंग इंस्टीट्यूट जो ऑफलाइन भी चलते हैं, ठीक है। तो इन दोनों चीजों पे हमें बनाना है बैलेंस। अब ये बैलेंस कैसे बनेगा, हम दोनों में से किसी भी चीज को छोड़ नहीं सकते, क्योंकि हम सबको मालूम है कि स्कूल्स में हमारे पास बहुत ज्यादा ऑप्शंस नहीं होते हैं, या स्कूल्स की लाइफ बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। ये आपको लाइफ में वो चीजें सिखाती है जो कोई भी टीचर आपको अलग से नहीं सिखा सकता, कोई भी Online class में नहीं सिखाया जा सकता, कोई भी ऑफलाइन कोचिंग इंस्टीट्यूट में नहीं सिखाया जा सकता, जो स्कूल में तुम सीखने वाले हो। तो इसको हम किसी भी हालत में छोड़ नहीं सकते। ये एक इमोशन है यार, इससे तो दिल का रिश्ता होता है जो लाइफ टाइम याद में रहता है, ठीक है, इसको नहीं छोड़ सकते। और दूसरी चीज ये है, चाहे वो कोचिंग या Online classes, ये वो है जो आपको बोल सकते हैं कि आपके स्ट्रांग फाउंडेशन को बिल्ड करने में आपको एक लाइफ में इन फ्यूचर एक बेहतर करियर एस्पेक्ट के लिए ये बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करते हैं, ठीक है। क्योंकि एक लाइफ यहां से मिल गई, लेकिन एक स्पेशल बैकग्राउंड, पर्सनल गाइडेंस, सारी चीजें, ठीक है, आपके जो भी डाउट्स, उन सभी चीजों को जो दूर करता है वो आपकी कोचिंग्स है या Online classes हैं, ठीक है, वो तो आपकी यहां से दूर होने वाली है। तो क्या हम दोनों में से किसी को भी कम या ज्यादा कर सकते हैं? नहीं कर सकते। क्या हम किसी को भी छोड़ सकते हैं? नहीं छोड़ सकते, क्योंकि ये चीजें अपनी अपने प्लेस पर बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करती हैं हमारी लाइफ में, ठीक है। तो इसका मतलब है कि हमें दोनों में से कुछ भी नहीं छोड़ना, इसलिए यहां पर स्कूल और क्लासेस, कोचिंग हो या Online class हो, उन दोनों को हमें एक साथ किस तरीके से मैनेज करना है इसके बारे में हमें समझना होगा। और ये चीज जब तक अंदर से नहीं आएगी ना, तब तक तुम परेशान रहोगे, इधर का उधर, इधर का उधर, ना यहां पर ध्यान दे पाओगे ना यहां पर ध्यान दे पाओगे, और उससे क्रिएट होगा आपके माइंड में कंफ्यूजन। तो कंफ्यूजन के लिए तो बेटा टाइम ही नहीं है, तो हमें उस कंफ्यूजन को करना है दूर। चलिए, तो कैसे कंफ्यूजन को दूर किया जाए, कैसे हम समझें कि कैसे मैनेज किया जाए। सबसे पहली बात, कुछ इंपॉर्टेंस है जो हमें मालूम होना जरूरी है, हमें पता होना जरूरी है कि भाई इससे हमें क्या-क्या मिलने वाला है और इनसे हमें क्या-क्या मिलने वाला है, ठीक है। उसके बेसिस पर बात करते हैं ताकि आपको इन डेप्थ में, गहराई पर जाकर के आपको फील आए, ठीक है। तो सबसे जरूरी चीज अगर मैं बात करूं कि स्कूल लाइफ के क्या-क्या एडवांटेजेस हैं, क्या है जो सिर्फ और सिर्फ तुमको स्कूल सिखा सकता है और कुछ भी नहीं सिखा सकता, वो ये है कि सबसे पहली बात, स्कूल, यहां पर स्पेशली मैं लिखा स्कूल लाइफ है ना, ये लाइफ के बहुत सारे ऐसे एस्पेक्ट में हमारे लिए हेल्पफुल है जो कि हमेशा हमको काम में आने वाले, जिसके बिना जिंदगी जी ही नहीं जा सकती, है ना, जिसके बिना जिंदगी नहीं जी सकते यार तुम एक्चुअल में बात करें, वो चीजें तुम्हें स्कूल सिखाने वाला है। तो भाई जिंदगी जीनी है तो स्कूल लाइफ बहुत ज्यादा जरूरी है। तो सबसे पहले देखते हैं क्या एडवांटेजेस है। नंबर वन कि भाई यहां पर तुमको डिसिप्लिन सिखाया जाता है जो कि तुम्हें ना तो किसी कोचिंग इंस्टीट्यूट में ना ही किसी Online class में डिसिप्लिन तुमसे मेंटेन करवाया जा सके, क्योंकि यहां पर आपका फिजिकल एस्पेक्ट बहुत इंपॉर्टेंट है कि आप वहां पर फिजिकली प्रेजेंट होते हो और उसके लिए आपके पास जो पूरी क्राउड होता है आप देखते हो तो उनके बेसिस पर आप डिसिप्लिन सीखते हो। तो ये डिसिप्लिन बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है जो कि तुम्हें स्कूल लाइफ में ही सीखने को मिलता है। उसके अलावा सेकेंड चीज है सोशलाइजेशन, अलग-अलग लोगों से मिलना, उनसे बातचीत करना, दोस्त बनाना और वो दोस्तों से आगे पर भी आपको कनेक्टिव रहना, ये सोशलाइजेशन भी आपको यहीं से मिलता है, ठीक है। उसके बाद अगर मैं बात करूं नेक्स्ट में टीम वर्क, कभी कोई हो रहा है स्कूल में, कोई प्ले हो रहा है, ड्रामा हो रहा है, उसमें आप लोग मिल करके अपने दोस्तों के साथ, पूरी टीम के साथ में एक पूरी स्टोरी बनाते हो, कुछ करते हो, ये सब क्या है? एक टीम वर्क है। और टीम वर्क के थ्रू उसके बाद उसका प्रेजेंटेशन, जो कि आपको बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है कि कैसे एक टीम के थ्रू किसी काम को हमें कंप्लीट करना है, यह भी आपको यहीं से मिलता है। और उसके बाद है फिजिकल एस्पेक्ट। स्कूल्स में बहुत सारे प्ले होते हैं, कुछ होता है, कोई ना कोई एक्टिविटी ऐसी है जो चलती ही रहती है, है ना। अब तो स्टार्ट हो गए स्कूल, तुम लोग देख ही रहे होगे, कभी कुछ हो रहा है, कभी कुछ हो रहा है, कभी कुछ आ रहा है, मतलब कुछ ना कुछ, कुछ ना कुछ स्पोर्ट्स रिलेटेड एक्टिविटी या कुछ और भी आपके हॉबीज से रिलेटेड एक्टिविटी यहां पर चलती ही रहती है। तो ये सारी चीजें तुमको स्कूल लाइफ में ही सीखने को मिलती हैं, जो और कहीं पर सीखने को नहीं मिलती हैं। अब, अब यहां पर एक छोटी सी चीज के डिसएडवांटेजेस क्या है स्कूल लाइफ के, है ना। हर चीज के अगर कुछ फायदे हैं तो उधर से कुछ नुकसान भी निकल के आते हैं। तो नुकसान के फॉर्म पर अगर मैं बात करूं, ऑब्वियसली ये सारी चीजें तो मिल नहीं है, लेकिन कहीं ना कहीं पर थोड़ी सी फ्लेक्सिबिलिटी की कमी होती है, ठीक है। स्कूल का मतलब कि जो टाइम शेड्यूल है वो आपके अकॉर्डिंग तो नहीं डिसाइड होता ना कि यार आपको ऐसा करना है, ये करना है, वो फ्लेक्सिबिलिटी की कमी है। उसके अलावा थोड़ा सा, है ना, थोड़ा सा चॉइसेस की कमी रहती है कि जो टीचर्स आपको मिल गए उन्हीं से पढ़ना है, भले ही आपको उतना बढ़िया समझ में आ रहा हो या नहीं आ रहा हो। हो सकता है वो टीचर उतना आपको बहुत स्ट्रांगली अच्छे से एक्सप्लेन कर पा रहे हो ना कर पा रहे हो, वो सारी चीजें वहां पर आपके पास चॉइस नहीं है, ठीक है। जो आपको मिल गया उन्हीं के साथ आपको पढ़ना है, ठीक है। तो अगर एजुकेशन के पॉइंट ऑफ व्यू से बात करूं कि कई जगहों पर, कई स्कूल्स में बहुत ही बेहतरीन टीचर्स हैं, है ना, और कई जगहों पर टीचर्स तो बेहतरीन है, लेकिन हो सकता है कि किसी कोई स्टूडेंट की ट्यूनिंग नहीं बैठ पा रही, तो अब उस एक बच्चे के लिए वहां पर कुछ चेंजेस तो हो नहीं सकते। तो उसके बाद ज्यादा ऑप्शन या चॉइस नहीं रहते कि भाई मुझको यहां नहीं पढ़ना, इनसे नहीं पढ़ना, उनसे नहीं पढ़ना। आपको सबके साथ एक टीम के फॉर्म पर आपको करना पड़ता है, और ये जरूरी भी है यार। हर जगह पर आपको आपके अकॉर्डिंग नहीं मिलेगा, कहीं जगह पर आपको कॉम्प्रोमाइज तो करना ही पड़ता है। तो वो सारी चीजें यहां पर थोड़ा सा हम बोल सकते हैं कि कॉन्सिक्वेंसेस है इसके। चलिए अब इसके बाद बात करते हैं। अच्छा, स्कूल लाइफ के बाद अब जो नेक्स्ट चीज आती है वो है कि ऑफलाइन कोचिंग सेंटर्स। अच्छा, ऑफलाइन कोचिंग सेंटर्स को वैसे तो मैं कोई निगेटिव पॉइंट नहीं बोलने वाला, क्योंकि मैंने भी अपनी जो पूरी पढ़ाई करी है स्कूल्स प्लस ऑफलाइन कोचिंग्स हर जगह पर करी है, ठीक है। लेकिन अगर मैं पर्सनली अपने एक्सपीरियंस के बेसिस पर बात करूं तो एक चीज मैंने ऑब्जर्व करी कि हमने कभी ये सुना है स्कूल लाइफ है, कॉलेज लाइफ है, कोचिंग लाइफ, ट्यूशन लाइफ, ऐसा तो कुछ सुना नहीं ना। मतलब कि ये वो चीज है जो कि बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले कर रही है, लेकिन इसको हम लाइफ नहीं बोल सकते, ये नहीं बोल सकते कि ये इतनी इंपॉर्टेंट है कि इसके बिना कुछ होने वाला नहीं है, ठीक है। तो वहां पर हमारे लिए सबसे जरूरी चीज है कि भाई आपको जब ये चीजें मिल रही हैं स्कूल से, तो कुछ चीजें आपको ऐसी भी मिलनी चाहिए जहां पर आपके पास फ्लेक्सिबिलिटी हो, ठीक है, जहां पर आप इंडिपेंडेंट हो, जहां पर आप अपनी जिंदगी जी सको। क्योंकि स्कूल और ऑफलाइन कोचिंग्स के चक्कर में तुम छह घंटे स्कूल से आते हो, फिर आने वाले पांच घंटे कोचिंग जाना है, गर्मी में वापस आना है, उसके बाद वहां पर बैठना है। फिफ्टी या सिक्सटी मिनट की क्लास में फोर्टी फाइव मिनट पढ़ाया जा रहा है, दस मिनट आगे के वेस्ट हो रहे हैं, दस मिनट बाद के वेस्ट हो रहे हैं। रीजन क्या है उसके पीछे का कि भाई सोशल वहां पर एटमॉस्फेयर जो है वो थोड़ा इसी टाइप का होता है, ठीक है। तो कहीं ना कहीं पर हम बोल सकते हैं कि आपके लिए उधर भी फ्लेक्सिबिलिटी एंड हो गई। फ्लेक्सिबिलिटी किस बात की एंड? अब अगर आपके यहां पर कोई फंक्शन है, कोई प्रोग्राम है और आपको तो वहां पर आपको छुट्टी थोड़ी मिलने वाली है। कोचिंग्स आपके लिए बंद होती हैं क्या? सर आज मेरे भाई की शादी है, आज कोचिंग बंद मत पढ़ाना। कभी कोचिंग्स में आपने ऐसा बोला है या कुछ बोला है? सर आज मैं नहीं पा-, नहीं आ पाऊंगा, मेरी तबीयत खराब है, मेरे घर में किसी की तबीयत खराब है, मैं आज नहीं पढ़ पाऊंगा। तो क्या होता है, वो आपके लिए जो क्लास निकल गई ना वो निकल गई, आपको अलग से बैठा करके कोई पढ़ाने वाला नहीं है, ठीक है। तो कहीं ना कहीं पर सबसे इंपॉर्टेंट है कि वहां पर फ्लेक्सिबिलिटी उधर भी नहीं मिलने वाली। अब सोचो ना तो फ्लेक्सिबिलिटी तुमको स्कूल में मिलने वाली है, क्योंकि स्कूल में भी आपके अकेले के लिए कुछ नहीं होगा, और ऑफलाइन सेंटर्स में, कोचिंग्स में भी आपको फ्लेक्सिबिलिटी नहीं मिलने वाली है, ठीक है। यार इतना ज्यादा अगर फ्लेक्सिबिलिटी के साथ कॉम्प्रोमाइज हो जाएगा तो आप जिंदगी कब जियोगे अपनी, कब कुछ और ट्राई करोगे, कब कुछ और सीखोगे। कभी तो मन करता होगा आज पढ़ते नहीं है, आज कुछ बढ़िया सी मूवी देखते हैं यार इस टाइम पर, ठीक है, आज नहीं पढ़ते हैं। कोचिंग्स में अगर तुमने सोचा तो वो जो पार्ट तुम्हारा मिस हो गया वो हमेशा के लिए दूर हो जाएगा। लेकिन अगर मैं उसके रिस्पेक्ट में Online Class की मैं बात करूं तो Online Classes की क्या एडवांटेज है, ये सबसे इंपॉर्टेंट चीज जो अगर मैं बात करूं, ये आपको फ्लेक्सिबिलिटी प्रोवाइड करता है। जी हां, कि भाई आज आपका मन नहीं कर रहा है तो कोई बात नहीं यार, एक काम करते हैं, आज मैं मूवी देख लेता हूं, आज अपने पेरेंट्स के साथ में घूमने चला जाता हूं और मैं वहां से आने के बाद उस क्लास को देख लूंगा, उस क्लास को पढ़ लूंगा। ये फ्लेक्सिबिलिटी तुमको यहां पर मिल जाती है। दूसरी चीज है, ये ऑर्गेनाइज्ड काफी है, यहां पर तुमको सब चीजें एक ऑर्डर में है, तुम्हें जब जो पढ़ना है तुम उसको जाकर के डायरेक्टली देख सकते हो। जरूरी नहीं है कि तुम्हें पूरा देखने की जरूरत है। तुम्हें मालूम है कि यार इस चैप्टर में मुझे ये चीज नहीं आ रही है, तुम उस चैप्टर में गए, तुम्हें वो टॉपिक दिखा, तुमने उसकी वीडियो प्ले करी और वो देख लिया। ऑर्गेनाइज्ड मैनर में सब कुछ है। उसके अलावा क्रिएटिव, हर दिन आपके लिए टीचर्स कुछ नए तरीके से, कुछ फनी वे में, कुछ फन सेशन के साथ में आप कोई लर्निंग और स्ट्रांग बनाने की कोशिश करते हैं तो यहां पर क्रिएटिविटी आपकी ज्यादा है, क्योंकि यहां पर टेक्नोलॉजी यूज हो रही है, है ना। ऑफलाइन में टेक्नोलॉजीज यूज नहीं की जा सकती हैं, ठीक है, लेकिन ऑनलाइन में अलग-अलग किस्म की टेक्नोलॉजीज के थ्रू क्रिएटिवनेस ज्यादा आती है, जो कि आपके इंटरेस्ट को ज्यादा स्ट्रांगली बिल्ड कर देती है। उसके अलावा आपका आता है अपडेशन, मतलब कि आपको कोई भी टाइम टू टाइम कोई गाइडेंस है या कुछ भी अपडेट है, आप हमेशा अपडेट रहते हो। और उसके अलावा कोचिंग्स में या स्कूल्स में ये अपडेशन थोड़ा सा स्लो होता है, होता अपडेटेड वहां पर भी है लेकिन स्लो होता है। यहां पर आप हमेशा अपडेटेड रहते हो। आज कोई प्रॉब्लम आई, आज कुछ बोर्ड्स ने कुछ पेपर निकाला, सबसे पहले आपको विद इन मिनट आपको आपके चैनल पर वो अपडेशन मिल जाती है। तो ये सारी एडवांटेजेस हैं आपके Online class के। तो अब सोचो ना कि एक जगह फ्लेक्सिबिलिटी नहीं मिल रही तो फ्लेक्सिबिलिटी तो जरूरी है, तो वो फ्लेक्सिबिलिटी आपको Online class के थ्रू मिल जाती है। जहां पर आपके पास अगर कुछ ऑर्गेनाइज आपको नहीं मिल रहा स्कूल्स में तो वो ऑर्गेनाइज यहां पर मिल जाता है। क्रिएटिवनेस की कमी अगर आपको लग रही है कहीं पर तो वो क्रिएटिवनेस यहां पर दूर हो जाती है और आप ज्यादा अपडेटेड रहते हो, ठीक है। तो ये दोनों चीजें अगर मैं इंक्लूड कर दूं, इनको मर्ज कर दूं, तो अब अगर देखा जाए तो लर्निंग के सारे एस्पेक्ट को इन दो चीजों के थ्रू आपका कवर किया जा सकता है। एक तो ये सबसे पहले स्कूल लाइफ के फायदे और दूसरा आपके पास ये आपके जो एक Online classes के, अगर मैं इनको एक साथ मर्ज कर दूं तो आपकी लर्निंग्स बहुत स्ट्रांगली हो सकती है और आप बहुत ज्यादा बेहतर परफॉर्म कर सकते हो। लेकिन इन दोनों चीजों का कॉम्बिनेशन जरूरी है, किसी भी एक चीज को स्किप नहीं कर सकते, ठीक है। तो I think अब आप समझ में आ गया कि भाई कहीं ना कहीं पर आपको Online classes आपकी फ्लेक्सिबिलिटी दे रहे हैं, तो स्कूल्स के साथ में Online classes ज्यादा इंपॉर्टेंट रोल प्ले करती हैं ऑफलाइन कोचिंग सेंटर्स के मुकाबले, क्योंकि फिजिकल आप प्रेजेंट तो स्कूल में भी हो सकते हो, है ना। उसके अलावा फ्लेक्सिबिलिटी आपको यहां पर मिलने वाली है जो कहीं और नहीं मिल सकती। दैट्स वाई ये दो चीजें हैं जिन पर हम काम कर सकते हैं और इसको हम मैनेज भी इजीली कर सकते हैं। हाँ जी, अगर आप ये सोचो कि स्कूल की क्लास प्लस में ऑफलाइन कोचिंग्स और उसके बाद Online class, क्या इन तीनों चीजों को मैनेज किया जा सकता है? असंभव बेटा, इम्पॉसिबल। ये करना भी मत भूल से भी। दो ही चीजें चुनना, स्कूल लाइफ प्लस में ऑफलाइन कोचिंग्स या स्कूल लाइफ प्लस में आपका Online class, दो में से ही ऑप्शन को सिलेक्ट करना, क्योंकि तीनों के चक्कर में तुम्हारे पास खुद का टाइम देना, खुद के लिए अपनी जिंदगी जीने के लिए कोई समय नहीं बचेगा और ये पढ़ाई ना तुम्हें बहुत जल्द बोझ लगने लग जाएगी और हमें पढ़ाई को बोझ नहीं बनने देना है। ये पढ़ाई बोझ नहीं है, ये पढ़ाई हमें इंडिपेंडेंसी देने वाली है यार, तो इसको बोझ हम नहीं बनने दे सकते, समझे? तो इस चीज को बहुत अच्छे से दिमाग में रखिएगा। अब बात करते हैं कि अभी तक मैंने सिर्फ स्कूल लाइफ और आपके पास इसके Online classes के एडवांटेजेस के बारे में बात करें।
अब ये समझते हैं कि एक स्ट्रांग फाउंडेशन बिल्ड करने के लिए क्या चीजें हैं जो आपको जिन पर काम करना होता है, क्योंकि जब वो चीजें आपको पता होंगी कि भाई ये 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 पैरामीटर्स हैं, इन पर जब मैं काम करूंगा तब मेरी पढ़ाई बहुत अच्छी हो सकती है। तब चाहे मुझे बोर्ड से निकालना हो या एनटीएसई क्रैक करना हो या मेरा गोल हो कि मुझे ना आईआईटी जेईई या नीट क्वालिफाई करना है, मुझे इंजीनियर डॉक्टर बनना है, या फिर किसी का ड्रीम है कि मुझे ना आईएएस बनना है, ठीक है। तो अब आपने जो ड्रीम सोचे उसके लिए सबसे जरूरी है कि स्ट्रांग फाउंडेशन बिल्ट हो, और वो स्ट्रांग फाउंडेशन बिल्ट होने के लिए क्या-क्या पैरामीटर्स हैं, और वो पैरामीटर्स आप स्कूल की क्लासेस और Online classes के थ्रू कैसे फुलफिल कर सकते हो, इसको समझना जरूरी है। तभी तो आप इन चीजों पर ध्यान दोगे कि भाई इन दोनों चीजों से मुझे ये ये चीजें पैरामीटर्स में फुलफिल कर पा रहा हूं, इसलिए मेरी स्ट्रांग फाउंडेशन हो जाएगी। चलिए, तो क्या-क्या पैरामीटर्स हैं एक बार उस पर बात करते हैं। Steps to build strong foundation. सबसे पहला स्टेप जो बच्चों यहां पर है वो आ-, आपका है लर्न, मतलब कि सीखना। और सीखने के लिए क्या-क्या है, आपके स्कूल्स की जो क्लासेस हो रही है, स्कूल में जो पढ़ाया जा रहा है, या आपके ऑफलाइन कोचिंग्स में जो पढ़ाया जा रहा है, या आपके पास जो Online classes में पढ़ाया जा रहा है। तो लर्निंग्स तो आपको यहां से मिलने वाली है, ठीक है बच्चों। ऑब्वियस सी बात है, पहले भी दो जगह से आप पढ़ते थे, अब भी आपको दो जगह से ही पढ़ना, आपको चुनना है कि वो दो जगह आपके लिए क्या है, आपका डिसीजन है, उसमें मेरा कोई बाउंडेशन नहीं है। आप चुनो कि आपको दो लर्निंग्स दो जगह से होगी। स्कूल से केवल सारी लर्निंग हो जाए ये जरिए नहीं है, क्योंकि वहां पर आपके पास चॉइस नहीं है, ठीक है। उसके अलावा लर्निंग दो जगह से आपको करनी पड़ेगी। अब वो आपका चॉइस है कि कौन सी वो दो जगह आप चुनते हो, ऑनलाइन या स्कूल या कोचिंग से या स्कूल, वो आपकी चॉइस है, ठीक है। तो लर्निंग तो बच्चों आपको इसके थ्रू मिलने वाली है, ठीक है। और जब आप सीखोगे, लर्निंग से आपकी नॉलेज बढ़ेगी, उस नॉलेज के बेसिस पर आप आने वाले जो भी एग्जामिनेशन है, चाहे वो एनटीएसई है कुछ भी है, उनको पर काम करोगे, ठीक है। तो वो सारी चीजें आपको लर्निंग से मिलने वाली है। अच्छा, चीजों को सीखना, केवल लर्न कर लेना, केवल पढ़ लेना, यही इंपॉर्टेंट होता है ना। केवल लर्निंग से कुछ भी नहीं होता यार। आपको मैंने पढ़ा दिया, आप क्लास में 50 क्वेश्चन करवा दिया, आपको स्कूल्स में पूरी एनसीईआरटी कवर करवा दी गई है, लेकिन अगर आपने सेकंड एस्पेक्ट जो कि प्रैक्टिस है ये नहीं किया तो वो पढ़ाई किसी काम की नहीं है, चाहे आप यहां पढ़ रहे हो या कहीं भी पढ़ रहे हो। सेकंड जो पैरामीटर है वो है आपका लर्न, उसके बाद प्रैक्टिस, कि जो सीखा है उसकी तुमने प्रैक्टिस करी या नहीं करी। प्रैक्टिस करने के लिए तुम अलग-अलग तरीके हैं, तुम्हारे पास डिफरेंट डिफरेंट बुक्स हैं, आर डी शर्मा है, आर एस अग्रवाल है, एनसीईआरटी, जो मर्जी है उसको सॉल्व कर सकते हो, कोई बुक सॉल्व कर सकते हो, किसी क्लास के क्वेश्चन सॉल्व कर सकते हो, वो यार तुम्हारा अलग पॉइंट है। लेकिन प्रैक्टिस आपके लिए बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, अलग-अलग नए-नए क्वेश्चन सॉल्व करने की प्रैक्टिस आपको होनी चाहिए। थर्ड एस्पेक्ट है एग्जामिन।
जो कि अगर आप ध्यान से देखो जब स्कूल्स में होते तो स्कूल्स में भी आपके टेस्ट होते हैं, वीकली टेस्ट होते हैं, मंथली टेस्ट होते हैं, पीरियड और उसके बाद क्वार्टरली टेस्ट होते हैं। तो एग्जामिन आपको स्कूल्स में भी कंटिन्यूअसली चलता है और जो आपकी ऑनलाइन कोचिंग्स हैं इनमें भी आपका वीकली टेस्ट होते हैं, चैप्टर टेस्ट होता है, फुल लेंथ टेस्ट होता है। ये ऐसी चीजें जिसके थ्रू आपको एग्जामिन करते हो कि जो आपने पढ़ा और जो आपने प्रैक्टिस करी उनके बेसिस पर कितना आप अपना दे पा रहे हो, क्या आप 100% अपना रिजल्ट निकाल पा रहे हो, उस पर यह एग्जामिनेशन आपको एग्जामिन से पता चलता है, जो कि आपको दोनों ही क्लासेस में मिलने वाला है। नेक्स्ट में अगर मैं बात करूं एनालिसिस, अब आपने टेस्ट दिया उसके अलावा क्या चाहिए? एनालिसिस इंपॉर्टेंट है कि भाई आपने सबसे ज्यादा गलती किस पोर्शन में करी है। फॉर एग्जाम्पल आपका चैप्टर हुआ polynomials, pair of linear equation और क्वाड्रेटिक इक्वेशन। आपने देखा कि क्वाड्रेटिक इक्वेशंस के क्वेश्चंस को सॉल्व करने में मैंने सबसे ज्यादा गलती करी है, तो आपने एनालाइज किया और आपने फिर उस टॉपिक को समझा कि मुझसे गलती इन इन जगहों पर हो रही है। फिर आपने क्या किया, आपने अगेन रिवीजन किया जहां पर आपसे गलतियां हो रही हैं, ठीक है। तो ये वो पैरामीटर्स है जो कि स्ट्रॉन्ग फाउंडेशन बिल्ड करते हैं कि पहले सीखा, उसके बाद प्रैक्टिस किया, फिर टेस्ट दिए, टेस्ट के बाद एनालिसिस किया कि मुझसे कहां पर गलती हुई, देन अगेन आपने रिवीजन किया, और रिवीजन एक बार, दो बार, तीन बार, जितनी जब तक आप 100% एक्सीलेंस अचीव नहीं कर लेते तब तक आप रिवीजन करते रहो उस चीज को, ठीक है। तो ये है steps to build strong foundation, चाहे आप नाइन्थ क्लास में हो या टेंथ क्लास में हो या फिर अगर आप इलेवेंथ या ट्वेल्थ में जा चुके हो, ये सबके लिए इंपॉर्टेंट है। यहां तक कि जो बच्चे आईआईटी, जेईई और नीट की प्रिपरेशन भी कर रहे हैं उनको भी इन्हीं पैरामीटर्स पर ही काम करना होता है। यही पैरामीटर्स है जो आपको एक बड़े से बड़ा एग्जाम, कितना भी बड़ा एग्जाम है, वो इसके थ्रू आप क्रैक कर सकते हो, ठीक है। तो ये सबसे इंपॉर्टेंट एस्पेक्ट है। तो ये फाइव पैरामीटर्स अगर आप ध्यान से देखो तो इसको एक जगह पर चार्ट बना करके नोट कर लेना, क्या आप डेली जो भी कर रहे हो उससे ये ये चीजें पूरी हो रही कि नहीं हो रही। लर्न और प्रैक्टिस, ये दो चीजें हैं जिसको आप मैनेज कर सकते हो अपनी स्कूल की क्लासेस और Online classes के थ्रू। कैसे, वो मैं आपको समझाता हूं। सबसे पहली बात, मान लो आज तुम स्कूल गए, स्कूल में तुमको पढ़ाया गया रियल नंबर्स, ठीक है। अब रियल नंबर्स तुमको सीखा, हो सकता है कि तुम्हारे स्कूल्स के टीचर्स बहुत ही एक्स्ट्राऑर्डिनरी हैं, उन्होंने तो बहुत शानदार तरीके से पढ़ाया, ठीक है। अब आपको उनका समझ में भी आ गया, आपके कॉन्सेप्ट भी क्लियर हो गए, है ना। अब Online class के थ्रू तुम क्या कर सकते हो, Online class के थ्रू तुम उसी चीज की प्रैक्टिस कर सकते हो, ठीक है। अब चाहो तो तुम खुद भी बुक उठा करके सॉल्व कर सकते हो, लेकिन कई जगहों पर कुछ ना कुछ तो डाउट्स रह ही जाता है, कुछ ना कुछ प्रॉब्लम्स रह ही जाती हैं। तो Online class के थ्रू तुमने उस चीज को अच्छे तरीके से प्रैक्टिस कर लिया।
लेकिन एक चीज ऐसी हो सकती है कि हो सकता है कि वही चैप्टर जो स्कूल्स में तुम्हें पढ़ाया और समझ में नहीं आया, लेकिन Online class में तुम्हें और बढ़िया तरीके से समझ में आ गया, तो तुमने Online class में उसको बढ़िया तरीके से सीख लिया और जब स्कूल्स में उसके क्वेश्चन करवाए गए तो वहां पर तुम्हारी प्रैक्टिस हो गई। तो लर्न और प्रैक्टिस ये दोनों चीजें तुम स्कूल की क्लासेस और अपनी Online classes उन दोनों के थ्रू कर सकते हो। तुम्हें अलग से उसके लिए टाइम निकालने के लिए भी जरूरत नहीं है। अगर आपने स्कूल में जो पढ़ाया जा रहा है उसको अच्छे तरीके से समझा और ऑनलाइन में आकर के प्रैक्टिस कर ली साथ में, या ऑनलाइन में सीखा स्कूल में जाकर के अपना पावर दिखाने के लिए आपने थोड़े बहुत क्वेश्चन बढ़िया तरीके से सॉल्व कर दिए, तो ये आपको थोड़ा सा एक कॉन्फिडेंस भी देगा और दूसरी चीज है कि आपकी प्रैक्टिस भी हो जाएगी। तो लर्न और प्रैक्टिस तो आपको यहां से मिल ही जाने वाली है, स्कूल से भी मिलेगा और आपको Online क्लासेस भी मिल जाएंगी। एग्जामिन ये भी आपको स्कूल्स के थ्रू भी मिलने वाला है। कई बार ऐसा होता है कि कोई चीज ऐसी है कि आपको स्कूल में समझ में आई थी लेकिन ऑनलाइन में नहीं समझ में आई, ठीक है, या हो सकता है कि ऑनलाइन में समझ में आई, स्कूल में समझ में नहीं आई, है ना। लेकिन जब आप उसको टेस्ट देते हो, आपने ऑनलाइन टेस्ट दिया, आपने स्कूल में अपने, अ, जो पीरियोडिक टेस्ट होते हैं उनको दिया, उसके बेसिस पर आपने एग्जामिन कर लिया कि यार मेरे 10 में से 10 में से 10 आउट ऑफ 9 आए, 10 आउट ऑफ 8 आए, 7 आए, 6 आए, तो कहां पर गलती हो रही है उस पर आपने काम कर लिया, ठीक है। तो एग्जामिनेशन, एनालिसिस आपको खुद करना है। तो मतलब कि ये दो चीजें हैं जो तुम्हें क्लासेस से इजीली मिल जाएंगी और एग्जामिनेशन भी ये तुमको ऑनलाइन और ऑफलाइन दोनों से मिलने वाला है। एनालिसिस और रिवीजन ये आपका है जिसको आपको खुद करना है, है ना। रिवीजन भी आपको करवाया जाता है, स्कूल्स में भी करवाते हैं, Online क्लासेस में भी भर भर के रिवीजन होता है, तो रिवीजन भी आपको Online क्लासेस से हो जाएगा, लेकिन एनालिसिस तो खुद करना पड़ेगा, है ना। कोई भी आपके लिए स्पेशल बैठ करके आपका एनालिसिस नहीं करेगा कि भाई इस बच्चे ने कितनी देर तक एनालाइज, कितना अच्छा किया है, कहां पर गलती, कोई एनालाइज नहीं करेगा, ये आपको खुद करना है। तो ये चीजें जो आपको खुद फोकस करनी, बाकी की सारी चीजें आपको इन दोनों क्लासेस से भर भर कर मिलने वाली है। और यही चीज सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट रोल प्ले करती है एक टॉपर्स के लिए कि टॉपर कौन बनता है, जिसने इन 5 एस्पेक्ट पर काम कर लिया वो बहुत ही इजीली किसी भी एग्जाम को जबरदस्त तरीके से फोड़ सकता है, ठीक है। तो ये चीजें हैं जो हमको बहुत स्ट्रांगली करनी है। इसके बाद नेक्स्ट में हम बात करते हैं कि how to manage, या मैनेज कैसे करें। अब तक तो हमने समझ लिया कि भाई ये, ये चीजें हैं, इन इन तरीकों से इन इन पैरामीटर्स पर बात करना है, लेकिन मैनेज कैसे करें। तो मैनेज करने के लिए देखो बच्चों, अ, अगर मैं बात करूं तो हर एक का स्कूल का टाइम अलग होता है, सारी चीजें अलग होती है। तो यहां पर आपको मैं कोई टाइम टेबल नहीं लिखवाऊंगा कि 6 से 7 पढ़ना है, 7 से 8 नहाना है, फिर 8 से 9 वापस से थोड़ी देर सोना है, ये सारी चीजों पर बात हम नहीं करने वाले। बट इन केस में अगर मैं बात करूं, देख रफ आइडिया समझते हैं, आप लोग अपना टाइम टेबल खुद सेट करिए, लेकिन इस तरीके से समझ सकते हो कि सबसे पहले स्कूल की क्लासेस अगर मैं बात करूं तो जो भी टाइमिंग्स है आपकी, चाहे सुबह सात बजे से एक बजे तक है या आठ बजे से दो बजे तक है, जो भी टाइमिंग्स है, है ना। तो अगर मैं बात करूं तो स्कूल्स की जो क्लासेस होती हैं, ठीक है बच्चों, स्कूल क्लास जो आपकी होती है वो एक तरीके से फाइव टू सिक्स आवर्स की होती है, ठीक है बच्चों, फाइव टू सिक्स आवर्स, जिसमें सब कुछ इंक्लूडेड है, फिजिकली आपकी सारी चीजें, टीम वर्क, सोशलाइजेशन, सब कुछ तुम यहां से सीख जाओगे, और पढ़ाई भी, लर्निंग्स भी यहां पर होती है। ये बोल ही नहीं सकते कि स्कूल में नहीं पढ़ाया जाता, पढ़ाया जाता है, ठीक है, है ना। अगर अच्छे से पढ़ोगे तो वहां भी पढ़ाया जाता है। तो फाइव टू कुछ चीजें हैं जो नहीं मान लो नहीं कर पाए, लेकिन अदरवाइज बहुत सारी चीजें वहां भी हो जाती हैं। तो फाइव टू सिक्स आवर्स तो यहां से तुम्हारे चले गए, है ना। अब इसके बाद तुम जो चीजें कोचिंग या अदर जगहों पर देते हो, ठीक है, तो वही चीज तुम्हें ऑनलाइन में फ्लेक्सिबिलिटी के साथ मिल रही है, जहां पर तुम अपने टाइम कंस्ट्रेंट के अकॉर्डिंग कोई भी क्लास ले सकते हो, कोई भी क्लास देख सकते हो और अपने डाउट्स को भी क्लियर कर सकते हो अपने फ्लेक्सिबिलिटी के अकॉर्डिंग। और ये क्लासेस अगर मैं बात करूं तो ऑन एन एवरेज कोई क्लास आपकी 45 मिनट से ज्यादा की नहीं होती, ठीक है, ऑन एन एवरेज देखा जाए तो टोटल अगर मैं मैक्सिमम एक दिन की चार क्लासेस, वैसे तो तीन क्लासेस बहुत होती हैं, लेकिन अगर चार क्लासेस की बात करूं तो कितना हो गया, आई थिंक 180 मिनट्स। तो मतलब कि 180 मिनट्स का मतलब हुआ कि थ्री आवर्स, मतलब कि अगर मैं Online class की टाइमिंग की बात करूं तो ये आपके पास थ्री आवर्स का टाइम आपका कंज्यूम करेंगे, ठीक है, तीन घंटे जिसमें आपकी मैथ्स हो गई, साइंस हो गई, इंग्लिश हो गई, एसएसटी हो गई, ये चारों इंपॉर्टेंट सब्जेक्ट आपके इंक्लूड हो जाते हैं। और जब टाइम आता है तो हिंदी भी आपको पढ़ा दिया जाता है। तो मतलब कि सारे सब्जेक्ट आपको Online class में भी हो जाते हैं विद फ्लेक्सिबिलिटी, जो सबसे इंपॉर्टेंट है। नहीं तो जिंदगी ऐसी भगदड़ में गुजरेगी ना, स्कूल से आओगे कोचिंग जाओगे, कोचिंग से आओगे स्कूल जाओगे, और ऐसे ऐसे जिंदगी तुम्हारी डोलती रहेगी, ठीक है। तो इसके लिए तुम्हें जरूरी है कि फ्लेक्सिबिलिटी तुम्हारी लाइफ में हो, तो उसके लिए आई थिंक तुम्हें स्कूल और प्लस Online class को ही चुनना चाहिए, जो कि तुम्हें लाइफ ज्यादा बेटर फील करवाएगी। जिंदगी जीनी है यार, कुछ ऐसा थोड़ी कि बस कर रहे हैं। तो आई थिंक ये चीजें हैं जो आप बहुत इजीली मैनेज कर सकते हो। आए हैं थ्री आवर्स में आपने क्लासेस देख ली, सब कर लिया विद फ्लेक्सिबिलिटी। उसके बाद आपके पास जो भी टाइम बच रहा है, अब वो टाइम क्या है, उस टाइम पर आप क्या कर सकते हो। जी हाँ, जिसको हम छोड़ते जा रहे हैं वो है अपना हॉबीज और इंटरेस्ट। हमारा हॉबीज और इंटरेस्ट पर कोई ध्यान ही नहीं है कि हमारा मन कहां लग रहा है, किस चीज में लग रहा है। या तो पढ़ाई में जुटे पड़े हैं, यार पढ़ाई काम में आएगी लेकिन पढ़ाई सब कुछ नहीं होती है। अब तुम्हें मालूम होना चाहिए तुम बीसवीं सदी में हो, ट्वेंटियथ सेंचुरी में हो। यहां पर तुम्हारा सिर्फ अगर जब तक आपके अंदर कोई बेहतर स्किल नहीं है, आप लाइफ में कुछ नहीं कर सकते। समझ लो, क्या हर एक स्कूल टॉपर अगर लाइफ में सक्सेसफुल हो जाता तो एक शहर में कितने सारे स्कूल्स होते हैं, उन स्कूल्स के सभी टॉपर्स को मिला दो तो सारे आईआईटीएन तो एक ही शहर से निकल के आ जाएंगे, ठीक है, या सारे एक ही स्टेट से आ जाएंगे। ऐसा नहीं होता है, ठीक है। हर टॉपर जाकर के एक बड़ा आईआईटीएन या बड़ा कुछ भी, मैं नाम नहीं लेना चाहूंगा, बहुत सारे ऐसे करियर ऑप्शंस हैं जहां पर झंडे गाड़े हैं लोगों ने। तो सिर्फ और सिर्फ वो पढ़ाई के दम पर नहीं होता, पढ़ाई के साथ साथ आपको अपनी लाइफ में थोड़ा सा सुकून चाहिए, जो कि आपको तब मिलता है जब आप वो करते हो जिसमें आपका सबसे ज्यादा इंटरेस्ट है। अब वो चाहो तो आपके लिए स्पोर्ट्स हो सकता है, तो स्पोर्ट्स पर अपना टाइम तुम दे सकते हो। नेक्स्ट में आउटडोर एक्टिविटीज है, ठीक है। उसके अलावा वॉलंटियर वर्क की आपको कहीं एनजीओ में जाना है, कुछ करना है, बच्चों को खाना खिलाना है, कुछ भी करना है, वो आपके लिए सोशल वर्क हो सकता है। गेम्स किसी को खेलना बहुत पसंद है तो भाई गेम्स भी खेलो, किसने रोका है? पढ़ाई अच्छे से कर ली है तो गेम्स खोलने में, खेलने में कोई माँ बाप नहीं रोकने वाले हैं आपको। उसके अलावा म्यूजिक हो गया, टेक्नोलॉजी हो गया, या कुछ भी है, आपका इंटरेस्ट आर्ट्स में है, आप बहुत अलग अलग तरीके से चीजों को सीख रहे हो, ठीक है, वो सारी चीजें हैं। ये क्या करेगा, आपकी हॉबीज और इंटरेस्ट आपके पढ़ाई में इंटरेस्ट को डेवलप करने में हेल्पफुल होते हैं। कहते हैं ना कि एक माइंड के ग्रोथ के लिए, जिसकी कहते हैं ना कि एक पेड़ को सिर्फ और सिर्फ पानी देते रहो, उसको सूरज नहीं मिलेगा, उसको सनलाइट नहीं मिलेगी, तब भी वो पेड़ मर जाएगा। केवल सनलाइट मिलेगी, उसको पानी नहीं मिलेगा, तब भी वो पेड़ जल जाएगा। तो भाई ना तो हमें जलना है ना तो हमें मरना है, क्योंकि भाई हमें चाहिए दोनों चीजें, बैलेंस। कि लाइफ में अगर आप मेहनत कर रहे हो, आप अपने दिमाग को पढ़ाई में जोड़ रहे हो, तो आपके माइंड को थोड़ा सा रिलैक्स देने के लिए कुछ होना तो चाहिए, वो है आपके हॉबीज और इंटरेस्ट। तो बचे हुए टाइम में अगर मैं देखूं तो फाइव और प्लस थ्री आवर्स आपका टोटल एट आवर्स आपकी पढ़ाई को अगर जा रहा है, तो बाकी के अगर मैं बात करूं, आई थिंक कितने बचे, सिक्सटीन आवर्स। इन सिक्सटीन आवर्स में आपका सोना भी अलग कर दो तो भी आपके पास काफी टाइम बचता है इन चीजों के लिए, जो कि देना बहुत ज्यादा जरूरी है बेटा जिंदगी में, इसके बिना मजा नहीं आएगा। तो इस पर भी काम करना है। और देखो चेकलिस्ट बनाओ कि ना मुझे आर्ट का बहुत शौक है तो यार आर्ट बनाओ ना, यार ड्रॉ करो, यार स्केच बनाओ, जो मर्जी करो। स्पोर्ट्स का शौक है तो जाओ ना, क्लब ज्वाइन करो, स्पोर्ट्स खेलो, किसने रोका है? इसीलिए तो बोल रहा हूं कि Online class तुम ऐसे ही कर सकते हो कि स्कूल से आए, उसके बाद शाम को अगर तुम्हारा आ, कोई स्पोर्ट्स का क्लब चलता है तुम वहां पर जा सकते हो और रात में आकर के अपनी क्लासेस देख सकते हो। फ्लेक्सिबिलिटी, अगर वही टाइम कोचिंग का होता तो उस कोचिंग के टाइम पर तुम क्या स्पोर्ट्स खेलने जा पाते या अपना कोई क्रिएटिव काम तुम कुछ कर पाते? नहीं कर पाते ना। क्यों? क्योंकि फ्लेक्सिबिलिटी नहीं है। तो बेटा जिंदगी में फ्लेक्सिबिलिटी जरूरी है। आज के टाइम पर लोगों ने, आपको मालूम है कि इस कोविड से लोगों को सबसे ज्यादा फायदा किस चीज में हुआ? देखो मैं ये नहीं बोलूं कि कोविड से फायदा हुआ, कोविड से फायदा नहीं हुआ, लेकिन लोगों को जिंदगी जीने का एक एस्पेक्ट भी मिला है।
जहां पर लोग हमेशा ऑफिसेस और घर के बीच में जूझते रहते थे, एक बहुत अच्छा नया रिसोर्स निकल के आया जिसको बोलते हैं वर्क फ्रॉम होम। आपके भाई होंगे, आपके घर में कोई होगा जिन्होंने घर से कैसे काम करना है वो सीखा। मतलब कि ऑनलाइन ही हम बहुत कुछ कर सकते हैं। तो ऑनलाइन ने हमें लाइफ में ऐसी फ्लेक्सिबिलिटी दी कि अब हम घर बैठ करके भी बहुत कुछ कर पा रहे हैं। तो वर्क फ्रॉम होम बहुत ज्यादा पॉपुलर हुआ इस कोविड में, क्योंकि यहां पर हमें मजबूरन उस पर काम करना पड़ा और उसने एक बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले किया। और हमें पता चला कि जिंदगी में यह भी चीज जरूरी थी यार, कब तक ऑफिस से घर, घर से ऑफिस करते रहते, है ना। अब ऑनलाइन के थ्रू हम घर से बैठ करके अपनी फैमिली को भी टाइम दे पा रहे हैं और अपना टाइम भी बचा पा रहे हैं। नहीं तो घंटों तो ट्रेवल में जाते थे। अब दिल्ली में एक जगह से दूसरी जगह जाना है, दो घंटे बड़े आराम से लगते हैं, तो क्या करोगे, देना पड़ेगा, ऑप्शन नहीं था, लेकिन अब ऑप्शन है, अब आप टाइम दे सकते हो। तो ये चीजें हैं जो अब, अब इनको आपके लाइफ में इंटर करना है, ठीक है, इनको लेकर के आना है। एस्पेक्ट देखो क्या पसंद है, है ना, ड्रम बजाना पसंद है या गिटार बजाना पसंद है, यार ये सीख लो बढ़िया तरीके से यार, कॉलेज में तुम्हें इसके फायदे पता चलेंगे, पता है। हाँ, जहां तुमने एक बार धुन बजाई, अब आगे नहीं बोलूंगा क्या होता है, <laughs> ठीक है, मतलब कि खूब फायदे हैं इसके, ठीक है, इनके खूब फायदे हैं और भी बाकी फायदे हैं, ठीक है, देख रहे हो, बिल्कुल हर चीज के फायदे हैं यार, है ना। तो उसको करो और ये लाइफ में इंटर करो, इसको अलग नहीं कर सकते यार, ये जिंदगी खुल के जियो यार, ऐसे परेशान होकर के नहीं रहना, ठीक है। तो ये चीजें हैं, इंक्लूड करो। अब बात आती है कि भाई ये तो सारा मैंने आपको बता दिया, नेक्स्ट में सबसे इंपॉर्टेंट चीज जो है वो ये है कि भाई Online class के बारे में मैंने बात करी, तो भाई डाउटनट ने आपके इन सभी प्रॉब्लम्स को बहुत ही अच्छे से ऑब्जर्व किया और जितने भी मैंने आपको एस्पेक्ट बताए इन सभी चीजों को ध्यान में रखते हुए एक ऐसा कोर्स बनाया जो कि बहुत ही बेहतर तरीके से ऑर्गेनाइज्ड है और ये सारे जो कि एक टॉपर के लिए जरूरी हैं, इन सभी चीजों को अपने कोर्स में इंक्लूड किया, ठीक है। और इस कोर्स का नाम है अचीवर्स 3.0। जी हाँ, तुम्हें भी कुछ अचीव करना है तो ये अचीवर बैच तुम्हारे लिए, जिसमें आपके ये टॉप फैकल्टीज आपको पढ़ा रहे हैं, ठीक है। और इसमें अगर मैं बात करूं जो बच्चे नाइन्थ क्लास के हैं, नाइन्थ के लिए भी अचीवर्स 3.0 है हमारे पास, टेंथ के लिए भी है, ठीक है। इस कोर्स में आपको एक तो लेक्चर्स मिल जाते हैं टीचर्स के सारे रिकॉर्डेड फॉर्म पर, तो आपके लिए फ्लेक्सिबिलिटी मिल गई, जब मर्जी तब देख लो, आपको हमेशा ऐसा फील आएगा कि कोई बीच में कन्वर्सेशन नहीं है, मतलब कि कोई टाइम वेस्ट नहीं हो रहा, आपका पूरा पूरा फोकस क्लास पे रहेगा। चलिए दूसरी चीज कि अगर रिकॉर्डेड लेक्चर है तो उसमें डाउट कैसे सॉल्व होगा, तो डाउट सॉल्व करने के लिए अलग से टीम आपके लिए है जो कि, अ, बोल सकते हैं कि उज्ज्वला मैम के, अ, उधर से गाइडेंस से चलने वाली है, जो कि कंटिन्यूअसली आपके डाउट्स को, या कोई भी टीचर्स हैं, मान लो यहां पर फिजिक्स की क्लास है, मैथ्स की क्लास है, तो सभी चीजें आपको हर एक सब्जेक्ट का आपको डाउट एक्सपर्ट्स भी होंगे जो आप 24/7 आपके डाउट्स को सॉल्व करने के लिए रेडी हैं। कभी भी कोई डाउट्स आप पूछ सकते हो 24/7, 24 घंटे तो नहीं रहेंगे, लेकिन एक बात है कि दिन के 12 घंटे तो मिलेंगे ही मिलेंगे। सुबह 6 से लेकर के रात के 12 बजे तक तुम डाउट पूछोगे ना, विद इन सेकंड तुम्हारे डाउट को सॉल्व किया जाएगा, ठीक है। उसके अलावा आपको डेली होमवर्क भी मिलेगा, डिटेल लेक्चर्स के साथ साथ आपको नोट्स और टीचर स्लाइड्स सबसे इंपॉर्टेंट रोल प्ले करते हैं, क्योंकि क्लासेस में क्या होता है कि आपका ध्यान लिखने में होता है तो पढ़ नहीं पाते हो, तो आप ध्यान सिर्फ पढ़ाई पर दोगे, कॉन्सेप्ट सीखने में दोगे, नोट्स आपको बने बनाए मिल जाएंगे। अब आपकी चॉइस है कि आप अपने फायदे के लिए शॉर्ट नोट्स उनसे बना लो या कैसे भी नोट्स तुम बना लो, तो नोट्स भी तुमको दे दिए जाएंगे, तुम्हें भी लिखने की कुछ जरूरत नहीं है। पूरी की पूरी क्लास स्लाइड्स और टीचर स्पेशल नोट्स तुमको यहां पर मिल जाएंगे। तो अगर तुम इंटरेस्टेड हो तो इस नंबर पर कॉल कर सकते हो zero one two four seven one five eight two five zero, या फिर कमेंट कर सकते हो, ठीक है बच्चों। तो जरूर से सभी बच्चे इंटरेस्टेड इन वीआईपी कोर्स के टैग को यूज करके, वैसे सबसे आसान तरीका है इस नंबर पर आप कॉल करके इंस्टेंट कोई भी कोर्स परचेस कर सकते हैं, ठीक है। तो अभी फोन मिलाइए, कोर्स परचेस करिए और अपनी पढ़ाई स्टार्ट करिए। अचीवर्स 3.0 आपका बेसब्री से इंतजार कर रहा है बच्चों। तो थैंक यू सो मच। बस आप लोग इसी तरीके से जुड़े रहिएगा और अगला जो सेशन मैं आपके लिए लेकर के आ रहा हूं वो है आपका 10th is much more easier than 9th। क्या 10th 9th से आसान है? ये सच है या झूठ? इस पर हम बात करेंगे अपने आने वाले सेशन में। चलिए बच्चों, तो मिलते हैं इसी तरह के अमेजिंग सेशन के साथ। तब तक के लिए गुड बाय, टेक केयर।